हेलो फ्रेंड्स रंजीतास किचेन में आप सभी का स्वागत है मेरी आज की रेसिपी है नाडियल की बड़फी जो बहुत ही स्वादिस्ट बनकर त्यार हुआ है और इसे बनाना भी बहुत आसान है बस कुछी चीजों से बनकर तुरंत त्यार हो जाता है तो आईए देखते ह एसे बनाने का तरीका अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीजी से सब्सक्राइब कर लें और शाथी यूआ के जरूर दवाये तो चलिए हलका सा हम भून लेंगे इसे बस थोड़ी देर भूनना है फिर इसमें हम डाल देंगे एक ग्लास दूद और इसे भी निला लेंगे हम अब इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाज कर हम दूद गाड़ा होने तक अच्छी तरह पकालेंगे गैस का फ्लेम हम एक दम हाई रखेंगे जिसे की दूद जल्दी पक जाए बस इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चला कर पकारना है अब इसमें हम डाल देंगे चार चमच मिल्क पाउडर इसे भी हम मिला लेंगे मिल्क पाउडर डालने से नाड़ियल की बर्ती का स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है बहुत ही स्वाद बढ़ जाता है इसका आप इसे एक बाड इस तरह जरूर बनाईए देखिए दूदब गाढ़ा होने लगाया है इसे अभी थोड़ी देर और पकाना है बस इसे एक वड़ और चला करम थोड़ी देर और पकाएंगे देखिए दूदब अच्छी तरह से सूख गया है इसे इस तरह से साइड से भी खरच कर अच्छी तरह से मिला लेंगे हम अब इसमें हम डाल देंगे एक चमच एलाइची पाउडर और मिक्स कर लेंगे फिर इसमें हम डाल देंगे आधी कटोड़ी चीनी और इस तरह चलाते हुए दूद को अच्छी तरह से सुखा लेना है बस इसी तरह से थोड़ी दर और पकाएंगे हम इसे बहुत ही स्वाधिस्ट नाडिल की बर्फी बन कर तेयार होता है इस तरह आप एक बार जरूर बनाईए अब इसमें हम डाल देंगे चमज घी इसे भी हम मिला लेंगे अब इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे गैस ओफ कर देते हैं यह अब टा हो गया है अब इसे हम एक बर्तन में जमने के लिए निकाल लेंगे यह बहुत ही आसानी से जम जाता है अब इसे किसी भी प्लेट में या फिर पेपर पर जमा सकते हैं बस इसे इस तरह से दवा दवा कर सेट कर लेंगे यह अब अच्छी तरह सेट हो गया है इसे हम 5-6 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रखतेंगे और 6 घंटे के बाद इसमें हम कट लगा लेंगे बस यह नाडियल की बड़िया बनकर बिल्कुल तेयार है देखिए यह कितना बढ़िया बनकर तेयार हुआ है बस इसी तरह से हम सभी को निकाल लेंगे नाडियल की बड़िया बनकर बिल्कुल तेयार है आप इसे एक बड़ जरूर बनाईए और अपने अनुभव हम से सेयर कीजिए अगर मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती है तो प्लीजिसे लाइक एंट सेयर जरूर करें थैंक्यू प्लूर करें लाइक लाइक करेंगे